दे आर टू बाई एक कार इसमें दे सब्जेक्ट हैं फिर आर इस्तमाल हो रहे हैं टू बाई ये इन्फिनिटिव है इन्फिनिटिव यानि के टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फर्म टू बाई ये इन्फिनिटिव है एक कार आपजेक्ट है तो इसमें रूल यह होता है कि अगर इन्फिनिटिव का यूज हो तो उसको lampsff कर देते हैं टू भी वर्ब की थर्ड फर्म में तो इसमें कार जोहे वो अबजेक्ट था, वो सिब्जेक्ट बन कर आएगा. एक कार, SHOULD का इस्तमाल गलत है इसमें. फिर BY THEM, बाई देम जोहे वो, दे जोहे सिब्जेक्ट था, वो अबजेक्टिफ फार्मम् में देम बन कर यहां आगया. तो by them by him गलत है ये तीन जगाओं पर है लेकिन a पहले ही गलत हो चुका है तो option जो correct हो सकते हैं वो b या d है और to be bought ये option d के अंदर by them तो a car is to be bought by them जबके by them है यहां पर ये गलत है इसलिए correct option है option d